कि नमस्कार मैं हूँ राहूल शेम और आप देख रहे हैं इस पे नाइन नियूस स्वागत है आपका अमारे स्कास प्रोग्राम में है आज मैं अपने प्रोग्राम में बात कर रहा हूं राजस्थान की राजस्थान में जल्दी विधान सबाद चुनाओ होने वाले हैं और चुनाओ से पहले जिस तरह से बीजेपी में घमासान देखनों को मिलना है या फिर हम यह कह सकते हैं कि बीजेपी में पार्टी के आपस में नेताओं के बीच में अन्बन देखनों को मिलने जिसका बड़ फायदा मिला तो इससे कॉंगरिस के जीत भी कहीं न कहीं सुनेश्चिद है अगर मैं राजस्तान की बात कर रहा हूं तो दिखिए वसंद्रा राज़े की हम बात कर रहे हैं तो कहीं न कहीं वो परेशान नजर आ रही है पूल्ब राज़पती और राजस्तान में बीजेपी क से संबंदित है लेकिन इसे सीधे मुख्यमंत्री वस्तुन्रा राजे को लिखा गया है हाला कि मेडिया में मामला खुलने से पहले तक इस पर कोई चर्चा नहीं थी लेकिन अब मामला संभाले नहीं समझ रहा है राजिस्तान में केंद्रे नेत्रित्व की आवाजाही बढ़ रही है इन सब की बीच मुद्दा बनी चिठी ने प्रदासी प्रादेशिक नेत्रित्व के हाथ पाउँ फुला दे ही सब्ते आमित शाह जैपूर आ रहे हैं साथ जुलाई को ही प्रदान मंतरी नरेंद मोदी जैपूर में रैली करके गए हैं और पार्टी सरकार के नगर निगम अब इसी उधेर बन में हैं कि इस तोफान को शाह के आने से पहले शांत किया जाये तो कैसे यह देखनों को मिला कि एक चिठी है जिसने राजनीतिक माहौल काफी गर्म कर दिया है उससे कहीं न कहीं वस्तुंद्रा राजी की परेशानी भी बढ़ गई है क्या है चिठी में आपको जानकारी देते हैं नर्पत सिंग राजवी जैपूर शहर की विद्याधर नगर विदानसभा स्टीट से विद्धाया कैं उन्होंने विजेपी शहर अध्यक्स संजे जैन शहर मंत्री हिम्मत सिंग और यहां के वाड नमबर आठ के पारसर भगव दरजन से जादा मैट्रो स्टेशन की पार्किंग का ठेका हासिल कर लिया इस कंपनी में हिम्मत सिंग का रिष्टेदार भी सामिल है जो यूवा मोर्चा का पदरिकार है आरोपों की फेहरिस्त यहीं तक सीमित नहीं है आरोप है कि कुप्टा एंड कंपनी को शहर के नालों कि सफाई का ठेका दिलाए गया था राजनीतिक रसूक से ठेकी हासिल कर खुलासा तब हुआ जब सफाई ना होने की शिकायत की गई राजवी की मुताबिक जब ने मेर अशुक लोहाटी से कारवाई ना होने की बारे में पूछा तो मेर ने अपनी लाचारी जताई में शाहरा भी दिया कि ठेकेदार फार्मो द्वारा भश्टा चार होता कैसे है बेमानी ठेके लेने वाले दस से बारा महीने बाद बिल लगते हैं इतने लंबे वक्त के करनण मामला ठंडा पड़ जाता है ठेके में जमा सेक्योर्टी राशी का समय भी निकल जाता है और इ स्थिती सही नहीं थी रजवी के मुदाबिक निगम पारसद जोन उपायुक्त को पहले अवैद इमारतों के बारे में चेटी रिखती हैं इनको नोटिश जारी करवाते हैं और इसके बाद शुरू होता है इमारतों के मालिकों से वसूली का खेल बताया जाना इस साल फरवरी जेन धर्म सेंग की मिले भगत ये खेल काफी वक्त से चल रहा था लेकिन आखिरकार इस से तरह इस समझ में आया कि आखिरकार कि तो पैसे लेकिन काम नहीं हुआ हाला कि जिन पर आरोप लगाएंगा है वह इस विधायक की हताशा बताते हैं पार्षद का कहना है कि इस बार राजवी को शायद टिकट नहीं मिलने वारा है इसलिए पार्टी पर दबाव बनाने की नीटी के तहते काम कर रहें विजेपी शहर अध्यक अध्यक्ष्ण कहा है कि यह गलत है और इस मामले की जांच होनी चाहिए और जो होगा उसमें खुल सामने आ जाएगा अब बीजेपी के अगर हम बात करते हैं पूरे विवाद ने विपक्ष को ब्रश्टाचार के मुद्दे को भुनाने का मौका दिया है कॉंग्रेस अध् बाड़ी के मिसाल देते हुए कहा कि बीजेपी नेतुत बजाय सुचिता के पालन के ब्रश्टाचार उजागर करने वालों को यह बाहर जाने पर मजबूर कर देता है कॉंग्रेस के मुद्दे लपकते ही बीजेपी के उपर से लेकर नीचे तक बैटकों के दौर शुरू ह संगठन मंत्री चंद्रशेकर और नर्पत सिंग राजवी के बीच लंबी बातचीत भी हुई पर्देश अद्यक्ष मदन लागसैनी की तरफ से भी मेडिया में सफाई दी गई पार्टी आफिस में ही जैपूर सहर से आने वाले कई विधायकों और मंत्रियों मसलन काली चर बात अमिश्या तक पहुंसती है तो मामला बहुत ज्यादा गर्मा जाएगा और कहीं ना कहीं जिस तरह से राजस्तान में बीजेपी की हालत कुछ खास नहीं है और सबसे बड़ी बात है चुनाओ नजदीक है और कहीं ना कहीं चुनाओ पर भी इसकासर देखने को मिल सकता है और इसी वज़ा के चलते वसंद्रा राजे काफी परिशान नज़र आ रही है अगर ऐसा नहीं हो पाया तो शाह के सामने गलत संदेश जा सकता है सरकार के जो यह जो डर है कि मुक्यमंत्री के विरूद में कई और नेता भी है जैसे रामगड़ विदायक यान देव भूजा जैसे दूसरे विदायक भी कई परिशानी खड़ी कर सकते हैं तो यह देखिए बड़ी बात देखनों को मिली और जैसा कि मामला इसमें आया और जब खूल कर सामने आया तो कहीं ना कहीं बात देखनों को मिली कि बीजेपी की तरफ से लापर वाही बरती गए और से कहीं ना कहीं कॉंग्रिस पाल्टी के नेता सचिंट पाइलेट ने साफ तौर पर कटाक्ष भी किया कि बीजेपी जिस तरह से ब्रष्टा चार को बढ़ावा दे रही है तो कहीं ना कहीं इससे चुनाव से पहले बड़ा जो खुलासा सामने आया इस से बीजेपी को नु वसंद्रा राजय ने उनसे दूरी बना रखी है इस साल बजट में वहरो सिंग्छा खामत के नाम से नई योजना भी चराई गई है लेकिन इसके सिवा अब तक वसंद्रा पर उनका अनाधर करने का ही आरोप लगा है खुद राजवी भी अब नई पार्टी बना चुके है घंशाम तिवारी के साथ असंतुष्ट गुट में रहें कई राजवी से खुल कर्स वसंद्रा का विरोध करने का नेत्रित्व का आवाहन कर चुके हैं ऐसे में अब देखने वारी बात तो यह होगी कि क्या परेशानियों में गिरी बीजेपी के लिए राजवी एक और पर राजवी से वसंद्रा सरकार की को चैन की सांस लेने देंगे बैटे बिटाए कांगरिस को बड़ा मुद्ध मुद्ध मिल चुका है और जिस तरह से राजवी साल के अंत में इस साल चुना होने वाले हैं और चुनाव से पहले इतना बड़ा मामला सामने आना इससे कहीं न क नाट ऑफिजे के लिए बहुत बड़ी मुसीबत बन सकती है की जी सतरा से अभी तक यह देखनों को मिला है कि राजस्तान में की यह नहीं अच्छा प्रफोर्म्स नहीं कर पाई जिस कि तक बीजेपी के जीतना अतना असान नहीं है जितना वसंद्रा राज्य को लग रहा है वी तक उस समय पहले जब उपचुना हुए जीहां राजस्ताल में उस दौरान जिस तरह से देखने को मिला कि उपचुना में बीजेपी की हार हुई और कॉंग्रिस को जीत का सामना करना पर यह जानकारी देदू के राजस्तान में जिस तरह से कॉंग्रिस को बैटे बिठाय मुद्दा मिल गया वह से जल्द छोड़ने के आश में नहीं है और जिस तरह से इस ब्रश्टाचार यह घोटा अला हुआ है इसमें बीजेपी को बीजेपी पर निसाना साधा जाएग में वसुंद्रा राजे की हार होती है तो इसका सबसे बड़ा जटका लोगसवा चुनाव में भी लगेगा क्योंकि कहीं ना कहीं इसका सबसे बड़ा जटका यह देखने को मिलेगा कि जिस तरह से बीजेपी की हार हो रही है उससे कहीं ना कहीं यह देखने को मिलेगा कि ल दोबारा मुलाकात होगी तब तक लिए जाज़े दीजिए नमस्काइब